फ्रेंड्स, मेरे चैनल Ajij math Teaching में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि 1 लीटर दूध का वज़न किलोग्राम में कितना होता है। दोस्तों, आमतौर पर हम लोग ये तो समझते ही रहते हैं कि जो 1 लीटर दूध होता है वह क्या होता है, 1 केजी यानी 1 किलोग्राम के बराबर होता है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता। 1 लीटर और 1 किलोग्राम में दूध जो है फ़र्क होता है, ठीक है। जैसे हमने अगर 1 लीटर दूध लिया है तो उसका जब वज़न करेंगे किलोग्राम में तो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो क्या होगा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि आप लोग दोस्तों जानते होंगे जो दूध, तेल या फिर जो पानी है इसको क्या कहते हैं, लीटर से नापते हैं, ठीक है। लेकिन जो जब ठोस और इसको तरल पदार्थ है इसलिए इसको लीटर से नापते हैं, और जब कोई ठोस पदार्थ होता है उसको क्या करते हैं हम, ग्राम से किलोग्राम से तौलते हैं, वजन करते हैं। तो हमें यह बताना है कि जो 1 लीटर दूध है इसका वज़न किलोग्राम में कितना होगा, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ध्यान से देखिए, जो 1 लीटर दूध का जो वज़न होता है कितना होता है किलोग्राम में, कितना होता है, 1032 ग्राम होता है, ठीक है। 1032 ग्राम होता है किसका, 1 लीटर दूध का, 1 लीटर दूध का वज़न, ठीक है, 1 लीटर दूध का वज़न 1032 ग्राम होती है। तो दोस्तों आपने देखा कि जो 1 लीटर दूध होता है क्या होता है, 1032 ग्राम होता है किलोग्राम में। यानी कि जो 1 किलोग्राम होता है, 1 किलोग्राम होता है, ठीक है, वो कितना होता है, 1000 ग्राम होता है, जिससे कि 32 ग्राम ज़्यादा होता है। कितना, 32 ग्राम ज़्यादा होता है। यानी कि जब हम 1 लीटर दूध का वज़न जब किलोग्राम से करेंगे, ठीक है, किलोग्राम में जब करेंगे तो कितना निकल कर आएगा, 32 ग्राम ज़्यादा होगा किसकी अपेक्षा, लीटर के अपेक्षा। यानी कि लीटर से जब तोलेंगे तो हमारा 1 लीटर जितना होगा, और जब हम वज़न में करेंगे तो 1032 ग्राम में आएगी। तो ये अगर, अगर कोई क्वेश्चन भी पूछता है तो इसका सीधा जवाब यही होगा, 1032 ग्राम, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में यही जानकारी थी कि जो 1 लीटर दूध होता है इसका जो वज़न होता है किलोग्राम में क्या होता है, 1032 ग्राम के बराबर होती है, ठीक है, न कि 1 किलोग्राम बराबर। कुछ लोग सोचते हैं कि जैसे कि जो 1 लीटर दूध है क्या होता है, 1 के जी यानी 1 किलोग्राम ही होता है, लेकिन नहीं, क्या होता है, फ़र्क रहता है कितने का, 32 ग्राम का रहता है। तो आई होप आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर ले। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।